हे दोस्त, welcome to my YouTube channel topic health D. इसमें आज हम बात करेंगे लीवर इन्फेक्शन के बारे में। लीवर इन्फेक्शन यानी कि अगर आपका लीवर गड़बड़ है, आपका लीवर सीधे से काम नहीं कर रहा है, आपके लीवर को साफ करना है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं। तो पांच ऐसी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूं जो कि आपके लीवर को बहुत बेहतरीन ढंग से काम करवाएगा। आपका लीवर साफ होगा, आपके लीवर से जुड़ी कोई भी समस्या होगी दोस्त, लीवर आपका हमेशा बहुत ज़्यादा स्वस्थ रहेगा, यानी कि लीवर में एक नई जान फूंक देगी ये पांच चीज़ें। तो पांच चीज़ें कौन कौन सी है दोस्त, वीडियो पे एंड तक बन के देख लीजिएगा ताकि आपको पूरी चीज़ें जानकारी हो सके। और एक छोटी सी बात बताऊंगा दोस्त, आपको वीडियो पर लाइक कर लीजिएगा। अभी तक आप अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बगल में लाइक घंटी होगी उसको जरूर प्रेस कर लीजिएगा। हाय दोस्त, मैं हूं दिनेश, बात करने वाला हूं इसमें लीवर इन्फेक्शन या liver ko saaf kaise karen या लीवर से जुड़ी बहुत सारी समस्याओं के बारे में। अब मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज बताता हूं दोस्त। लीवर का पहले आप समझ लीजिए काम क्या होता है। लीवर का काम यही होता है, हमको ये बीमारियों से बचाता है, ढेर सारी बीमारियों से बचाता है। पहली बात, लीवर हमारे शरीर के अंदर जितने गंदे टॉक्सिन होते हैं यानी कि जहरीले पदार्थ, एक प्रकार से आप कह सकते हैं, उस जहरीले पदार्थ को लीवर बाहर करता है। लीवर का काम सिर्फ यही होता है। और अगर हमारे अंदर जहरीले पदार्थ इकट्ठा हो, बाहर ना निकल पाए, तो आप खुद समझ लीजिए आपका शरीर किस पोजीशन पे जाने लगेगा। यानी कि आप साफ भाषा में कह सकते हैं आप बहुत बीमार पड़ सकते हैं, क्योंकि अगर शरीर से जहरीली पदार्थ निकलेगी नहीं, यानी कि आपके टॉक्सिन शरीर के अंदर की नहीं निकलेगी, तो दोस्त आप बीमार वाकई में पड़ सकते हैं। तो दोस्त इसी टॉपिक पे मैं बात करूंगा। पांच चीजें ध्यान से सुनिएगा। अगर ये पांच चीजों को आप लेते हैं तो कोई भी लीवर से जुड़ी ए टू जेड कोई भी प्रॉब्लम्स अगर आपको होती है तो भविष्य में भी नहीं होगी। शायद किसी ने आपको बताया नहीं होगा, अगर नहीं बताया तो कोई बात नहीं, तो इस वीडियो पे बने रहिएगा। पहली चीज नींबू। नींबू बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको सेवन करना चाहिए। सेवन करने का तरीका कैसे है मैं इसको बता दूं। आप जब भी जैसे दाल चावल खाते हो तो दाल चावल खाते समय उस नींबू उसमें हल्का सा निचोड़ लिया करो। अगर आप पानी पीने के शौकीन हो तो कभी-कभी नींबू पानी का सेवन कर लिया करो। मतलब कि तरीके अपने चेंज करो यार, तरीके चेंज करो, नींबू पानी के लेने के तरीके कैसे कैसे लेने होंगे। और दूसरी चीज़ दोस्त, दूसरी चीज़ है हरा सब्जी। अब हरी सब्जी में कौन-कौन सी चीज़ आती है, मार्केट में आपको हरी सब्जी ढेर सारी देखने को मिल जाएंगी, ऐसी ढेर सारी सब्जियां मार्केट में मिलती है। तो हरी सब्जी का सेवन जितना हो सके, महीने में अगर तीस दिन होता है तो आप कम से कम बीस दिन हरी सब्जी खाने की कोशिश कीजिए। आपका लीवर बहुत अच्छे से बूस्ट करेगा, यानी कि उसकी पावर बढ़ेगी। आपका जब लीवर सही होगा तो आपकी पाचन क्षमता, क्षमता अच्छी होगी दोस्त, और आपके लीवर में एक नई जान आएगी। अब वही तीसरी बात जो है दोस्त, तीसरा है लहसुन। लहसुन खाने के कई तरीके हैं, आपको यूट्यूब पे ढेर सारी वीडियो मिल जाएंगे। लहसुन के फायदे भी अनेकों हैं दोस्त और इसके काम भी कई सारे हैं। तो लहसुन को खाने का तरीका कोई भी हो, आप खाने में इसको लहसुन को एडमिट कर सकते हैं या सुबह आप खाली पेट भी लहसुन को ले सकते हैं। तो लहसुन आपके शरीर के लिए बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा और फ़ायदा करने के साथ साथ आपके लीवर के लिए एक नई जान डाल देगा। अब वही जो चौथी चीज़ है मैं उसकी बात बता दूँ दोस्त, हल्दी।
हल्दी के वाली बात, अब हल्दी आप गुनगुने पानी के साथ पी भी सकते हैं, जैसे कि अम्बा हल्दी एक आता है पंसारी की दुकान पे आपको मिल जाएगा। अम्बा हल्दी हो या घर वाली हल्दी हो, अगर हल्दी आपको अम्बा हल्दी नहीं भी मिलती है तो आप घर वाली हल्दी का सेवन कर सकते हैं। गुनगुने पानी में एक चुटकी हल्दी डाल के आप उसका सेवन कीजिए, या खाने में कम से कम या ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप हल्दी का सेवन कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा यानी कि ढेर ज़्यादा मात्रा में नहीं लेना आपको, ये नहीं कि अगर आप हफ्ते में खाते हैं तो हल्दी वाले भोजन का ज़्यादा इस्तेमाल कीजिए। जैसे कि सब्जी अगर आप खाते हैं तो उसमें हल्दी का सेवन जरूर कीजिए, मीट मछली खाते हैं तो उसमें भी हल्दी थोड़ा डाल दीजिए, दाल खाते हैं उसमें हल्दी ऑलरेडी पड़ते ही। तो दोस्त इसी तरीके से आपको हल्दी वाली चीज़ें ज़्यादा खानी होगी जिससे कि आपका लीवर अच्छे से काम करे। वही जो हम पाँचवीं चीज़ की बात कर ले, पाँचवीं चीज़ है दोस्त अखरोट। वाह अमेजिंग, अखरोट के बहुत कमाल कमाल के फायदे होते हैं दोस्त। अगर अखरोट को आप खाते हैं तो ये आपके लीवर को अच्छे से काम करवाने के साथ साथ अखरोट आपको नई जान भी देगा, लीवर के लिए नई उमंग देगा। और लीवर के लिए अगर ये पांच चीज़ें बहुत बेहतरीन मानी जाती हैं दोस्त, तो मुझे तो नहीं लगता कि पांच चीज़ें बहुत महंगी आती होंगी या आप इसका सेवन नहीं कर सकते। हरी सब्जी ऑलरेडी हम मार्केट से सब्जी लेके आते ही हैं, तो हमको सब्जी यही करना होगा दोस्तों, हरी सब्जी का सेवन करना है। नींबू बहुत बड़ी बात नहीं है, नींबू हमारे घर में किचन में आसानी से मिल जाएगा, हल्दी भी मिल जाएगा, अखरोट थोड़ा है जो मार्केट से हमको लेके आना पड़ेगा। तो यही चीज़ें हैं दोस्त, अगर इसका सेवन हम करते हैं, मेरे उन भाइयों के लिए वीडियो है जो मेरे पास कमेंट बहुत दिनों से कर रहे हैं कि लीवर को अच्छे से काम करने के लिए मेरा लीवर सही नहीं है, लीवर में सूजन है या लीवर साफ नहीं है या लीवर से जुड़ी कोई भी परेशानी, मैंने जैसे बोल दिया दोस्तों ए टू जेड कोई भी समस्या अगर लीवर से जुड़ी है तो लाइफ टाइम आपको लीवर से जुड़ी समस्याएं कभी भी हो ही नहीं सकती। अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लिए हैं तो यकीन करो दोस्त, आप अगर इसका पूरे अच्छे से फॉलो करते हो तो आपको कभी भी लीवर से जुड़ी कोई समस्या नहीं होगी। तब तक दोस्त अब मैं एक छोटी सी बात आपको बता दूं, अगर वीडियो आप लोगों ने यहाँ तक देखा तो थैंक यू वेरी मच. अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से आपको हर दिन अच्छी अच्छी नॉलेज मिले, अच्छी अच्छी जानकारी मिले, तो इस वीडियो को भी अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर लीजिएगा, वीडियो पर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दोस्त एक छोटी चीज़, फिर मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय, गुड लक।